तो और भाई लुक क्या हाल चाल आई होप कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे यार फस्स की लास तो फाइनली गईस लेके आए हूँ आप सब के लिए शौमी एनपो को डिवाइस के उपर टॉप टू प्रीमियम थीम तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट तो गाईस यह है हमारे लिस्ट के फर्स्ट थीम अगर आप लोग इसकी होम स्क्रीन पे आते हो और आइकन पैक की युई को देखते हो तो यहाँ पे आप लोग को काफी इंट्रेस्टिंग सा आइकन पैक की डिजाइनिंग देखने के लिए मिलेगा और यहाँ पे जो रेड ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन आप लोग को देखने के लिए मिलता है यह और भी थीमों से काफी अलग है गाईस तो यहाँ पे आप लोग को कुछ ऐसा चाहिए आइकन पैक्स तो आप लोग इस थीम को ट्राइ कर सकते हो बाकि यहाँ पे नेविगेशन बटन टोटली यहाँ कि तो आप लोग देख सकते हो फूल, आप लोग को डार्क में देखने के लिए मिलता है और इस थीम को अपलाई करने से पहले अपने डिवाइज में डार्क मूर्ड को इनेबल करना है दन इस थीम को apply कर देना है तो आप लोग को कुछ ऐसा home screen की युए प्रोवाइ देखने के लिए मिलता है और इस theme में अगर lock screen देखा जाए तो काफी interesting है guys अगर आप लोग यहाँ पे देखते हो तो clock visit काफी ज़ादा next level है और साथी में यहाँ पे touch करते हो unlock वाली text के उपर तो यहाँ पे आप लोग को unlock भी हो जाता है अपना device तो unlock style भी काफी बेतरीन and काफी next level है guys आप लोग को simply अपने settings में जाके face lock को सही से करना है और यह theme पे आप इस तरीके से unlock style दे सकते हो तो simply यहाँ पे settings app में हम आते हैं और यहीं पे password and secretary वाली option में हमें चले जाना है और यहीं पे आप लोग को face वाली जो data होती है unlock वाली face वाली इसके उपर type करके अपना password fill कर देना है तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे आप लोग को एक option देखने के लिए मिलेगा stay on lock screen after unlocking यह वाला आप लोग को enable करके रखना है तो ही इस तरीके का lock screen की style आप दे पाओगे unlock style तो अब main point पे आते हैं guys की इस theme का name क्या है तो देखो इस theme का name में description and display पे दोनु जगा पे मैं so कर दूँगा description एक बार जरूर से check out करिएगा बात आती है हमारे list के second theme को apply करने का तो all right guys यह है हमारे list के second theme अगर आप लोग इसकी volume style देखते हो तो यहाँ पे आप लोग को काफी next level designing and colorful भी देखने के लिए मिलता है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो full red color के साथ इसकी volume style की designing की गई है अगर आप लोग red color जादा पसंद करते हो तो इस theme को free में try कर सकते हो name है इसका description box में check out जरूर से करियेगा और guys इस theme की अगर icon pack and settings app की UI की हम बात करें तो यहाँ पे settings app की designing आप लोग देख सकते हो full red color में देखने के लिए मिलता है जो side mount में आप लोग को बार देखने के लिए मिलता है यह भी आप लोग को full red color के साथ देखने के लिए मिलता है और about phone में आते हो तो यहाँ पे MIUI 13 का भी logo provide कर देता है यह theme and guys इस theme की navigation button को भी आप लोग देख सकते हो काफी ज़ादा change किया गिया है काफी beautiful यहाँ पे navigation button भी provide कर देता है यह theme तो हम बात करते हैं फट फट से इसकी smoothness की guys तो इस theme को apply करते हो तो आप लोग को full smoothness देखने के लिए मिलता है अगर आप लोग refresh rate के बारे में जानते हो तो उस तरीके का यह provide कर देता है 60 heart का है इसमें set किया हुआ लेकिन guys लगता नहीं है कि 60 heart पे है और बात करते हैं इस theme की lock screen की UI की तो आप लोग देख सकते हो लोग screen में charging animation भी कुछ ऐसा सो करता है clock visit काफी next level है guys कोई भी kwzt का इस्तिमाल नहीं किया गया है यह आप लोग को themes के अंदर ही देखने के लिए मिलता है और guys यहाँ पे अगर आप लोग control center की UI भी देखते हो तो यहाँ पे भी आप लोग को full red color के साथ redesign देखने के लिए मिल जाता है जो और भी theme में हमें इस तरीके का control center नहीं provide किया गया है जैसे कि यह windows की तरह हमें देखने के लिए मिलता है control center की UI तो I hope कि आप लोग को यह video पसंद आई होगी सबसे अची theme आप लोग को कोई सी लगी comment में जरूर से बताएगा और हाँ guys अभी तक आपने इस channel को subscribe नहीं किये तो please subscribe करना बिल्कुल मत बुलिएगा आप लोग की support की काफी ज़्यादा हमें जरूरत है तो मिलते हैं एक नई जी themes की वीडियो के साथ तब तक के लिए take care and bye